सुनो ये बड़की माई, सुनो ये बड़का भाई, काकी चाची दादी बात रखी है याद। आइल काराकाट तो हर पवनवा मांगेला घूमी घूमी। आशीर्वाद।
आप समझिए कि पवन सिंह का पावर कितना जबरदस्त है कि गाना आते ही नंबर वन पर ट्रेंड भी करने लगा है। पवन सिंह ने अभी नामांकन दर्ज भी नहीं कराया है, लेकिन अभी से ही पूरे बिहार का जो माहौल है वो पवनमय हो रखा है। समझिए कि पवन के स्टारडम का पावर कितना जबरदस्त है। इस वक्त काराकाट लोकसभा में सैकड़ों यूट्यूबर पहुंच रहे हैं। देखिए, भोजपुरी इंडस्ट्री के पावर स्टार कहे जाने वाले पवन सिंह ने काराकाट लोकसभा से चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। पवन सिंह ने अपनी दावेदारी पेश कर दी है। आपको बता दें कि काराकाट जो लोकसभा है वहां सातवें चरण में चुनाव है। ऐसे में अभी ये कह पाना कि पवन सिंह काराकाट लोकसभा से चुनाव जीत पाएंगे या नहीं, दिल्ली सदन में वो जा पाएंगे या नहीं, सांसद बन पाएंगे या नहीं, इसका कुछ भी कहा नहीं जा सकता। लेकिन एक बात तो फिलहाल का माहौल देखकर ये कहने पर हम मजबूर हो गए हैं कि पवन सिंह ने अभी नामांकन दर्ज भी नहीं कराया है, लेकिन अभी से ही पूरे बिहार का जो माहौल है वो पवनमय हो रखा है। आपको बता दें कि पवन सिंह ने सिर्फ Twitter पर ऐलान किया था कि वो चुनाव लड़ने वाले हैं और तब से ही काराकाट लोकसभा सीट जो है वो हॉट सीट बन गई थी और काराकाट सिर्फ चर्चे का विषय इसलिए बन गया था क्योंकि वहां से पवन ने चुनाव लड़ने का ऐलान किया था। अब आप समझिए कि पवन के स्टारडम का पावर कितना जबरदस्त है। इस वक्त काराकाट लोकसभा में सैकड़ों यूट्यूबर पहुंच रहे हैं और हर रोज काराकाट से ऐसे नए नए वीडियो सामने आ रहे हैं जिसमें काराकाट के जनता का मूड जानने की कोशिश की जा रही है कि इस बार उनका क्या मूड है और क्या वो लोग पवन सिंह को जिताने वाले हैं या नहीं। इसके अलावा आपको बता दें कि पवन सिंह ने एक गाना रिलीज किया है। गाने का नाम है AshirwadMangePawanava। ये एक आशीर्वाद सॉन्ग है और आपको बता दें कि इस गाने में पवन सिंह के साथ शिवानी सिंह ने आवाज दिया है। और इस गाने की सबसे खास बात यह है कि इस गाने की शूटिंग किसी लोकेशन पर नहीं हुई है, बल्कि इस गाने की शूटिंग जो है वो स्टूडियो में की गई है। पवन सिंह का एक गाना था जो लॉकडाउन के वक्त आया था और गाने का बोल कुछ ऐसा था कि सगरी से बेसहारा भइले बस यही खातियार आइले। इस गाने की जैसी शूटिंग हुई थी, ठीक इस गाने की भी उस तरीके से ही शूटिंग हुई है। और आपको बता दें कि इस गाने को शेयर करते हुए पवन सिंह ने अपने ऑफिशियल Facebook पेज पर लिखा है कि आपने दिया गीत को आशीर्वाद, मुझे भरोसा है आप ही देंगे जीत का आशीर्वाद, काराकाट जिंदाबाद, आपका पवन सिंह। पवन सिंह ऑफिशियल से ये गाना आया है। और आपको बता दें कि ये गाना वन मिलियन से ज्यादा व्यूज क्रॉस कर चुका है। इसके अलावा इस गाने की सबसे खास बात यह है कि गाना यूट्यूब के म्यूजिक सेक्शन में नंबर वन पर ट्रेंड कर रहा है। आप समझिए कि यूट्यूब का जो म्यूजिक सेक्शन है उसमें बॉलीवुड का कोई भी गाना नहीं है, किसी भी इंडस्ट्री का कोई गाना नहीं है, भोजपुरी का अगर कोई गाना है तो वो है पवन सिंह का और जो कि आशीर्वाद सॉन्ग है। अब आप समझिए कि पवन सिंह का पावर कैसा है। पवन एक साधारण गाना बनाते हैं, बिना किसी लोकेशन में शूट किए हुए, सिर्फ़ स्टूडियो में पवन गाना गाते हुए नज़र आते हैं और एक दो फ़ोटोज़ में उनके ग्रुप के ही लोग होते हैं जो पीछे से कोरस में आवाज़ दे रहे हैं। प्रियांशु सिंह शुरू में पवन सिंह जिंदाबाद करते हैं, इस तरीके की आवाज़ें, इस तरीके के विजुअल्स हैं और कुछ भी खास नहीं है वीडियोस में, सिर्फ़ पवन के पुराने विजुअल्स को ऐड करके, मर्ज करके एक वीडियो बनाया गया है। अब आप समझिए कि पवन सिंह का पावर कितना ज़बरदस्त है कि गाना आते ही नंबर वन पर ट्रेंड भी करने लगा है। इसके अलावा आपको बता दें कि पवन सिंह का जो इस गाने का हुकलाइन है, जो सबसे ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है, और आपको बता दें कि ये गाना ऐसा है ही नहीं जिस पर रील बनाए जा सके, जिस पर लोग डांस कर सके, लेकिन पवन के इस गाने के बाद ऐसे कई वीडियोस आए हैं जिसमें दिख रहा है कि इस गाने को बजाकर नृत्यांगनाएँ डांस कर रही हैं। और आपको बता दें चले कि इस गाने में पवन एक लाइन गाते हैं कि सुना ये बड़की माई, सुना ये बड़का भाई, काकी चाची दादी बात रखिया याद, आइल काराकाट तोहार पवनवा मांगे ला घूमी घूमी आशीर्वाद। आपको बता दें कि इस गाने के रिलीज़ होने के बाद पूरा बिहार जो है वो पवन मय हो चुका है। पवन के खास यूट्यूबर जितने हैं सारे लोग काराकाट पहुँच रहे हैं। इसके अलावा वो भी यूट्यूबर्स जो कहीं ना कहीं ये चाहते हैं, वो लोग जिनकी इच्छा है कि पवन सिंह काराकाट से चुनाव लड़े, वो लोग अपने अपने सहूलियत से काराकाट लोकसभा पहुँच रहे हैं, जनता की राय जान रहे हैं, मूड जान रहे हैं कि जन, वहाँ की जनता ने क्या कुछ मूड बनाया है, क्या पवन सिंह वाकई निर्दलीय जीत पाएँगे या नहीं। वहीं आपको बता दें कि एनडीए के प्रत्याशी उपेंद्र कुशवाहा को लेकर कहीं ना कहीं चर्चा हो रही थी कि पवन सिंह के निर्दलीय चुनाव लड़ने के ऐलान के बाद से उपेंद्र कुशवाहा की मुसीबतें बढ़ सकती हैं। ऐसे में उपेंद्र कुशवाहा की भी राय जानने की कोशिश की जा रही है। तमाम मीडिया कर्मी जब उनसे ये सवाल कर रहे हैं कि पवन सिंह निर्दलीय आपको कॉम्पिटिट कर सकते हैं, आपकी मुसीबतें बढ़ा सकते हैं, आपको क्या लगता है? उपेंद्र कुशवाहा हर बार ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि जिसके ऊपर मोदी, जिसके ऊपर काराकाट की जनता का आशीर्वाद है, उसका कोई बाल बांका नहीं कर सकता। यानी उनको पवन सिंह से कोई डर नहीं है, वो अलग ही कॉन्फिडेंस में है कि वो एक तरफा जीतेंगे, एक तरफा वोट उनको मिलेगी और पवन सिंह उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते हैं। बाकी आपको क्या लगता है, क्या पवन सिंह लोकसभा सीट काराकाट जो है उससे अगर निर्दलीय चुनाव लड़ते हैं तो उनको भारी मतों से उनकी जीत होगी या नहीं होगी? अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।